नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है conditioner. conditioner क्यों करते हैं, आइए समझते हैं। असल में शैम्पू करने के बाद आपके बालों के क्यूटिकल ओपन या खुले रह जाते हैं, जिसके कारण बाल फ्रिजी और ड्राई हो जाते हैं। इसी फ्रिजीनेस और ड्राइनेस को दूर करने के लिए conditioner की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि यह आपके बालों के क्यूटिकल सील कर देता है, जिससे आपके बाल हाइड्रेटेड और स्मूथ हो जाते हैं। इससे स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है। आइए इसकी टाइप्स के बारे में समझते हैं। लिव इन conditioner, इस प्रकार के conditioner बालों को शैम्पू करने के बाद ड्राई हेयर पे यूज़ किया जाता है। इसे लगाने के बाद इसको वॉश नहीं किया जाता, बल्कि इसको बालों में ही इसी प्रकार छोड़ दिया जाता है। इस प्रकार के conditioner का यूज़ कलर्ड और केमिकल ट्रीटेड हेयर पे किया जाता है। ड्राई या स्प्रे conditioner, इस प्रकार के conditioner बालों को मॉइस्चराइज, फ्रिज फ्री या डिटैंगल करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। ये स्प्रे फॉर्म में आते हैं या मिलते हैं। इसके लिए हमें किसी पानी की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि ये ड्राई फॉर्म में या स्प्रे फॉर्म में होते हैं। इसको बालों में लगाने के बाद बालों में एक अलग या एक्स्ट्रा शाइन आ जाती है। डीप कंडीशनर्स, इस प्रकार के कंडीशनर्स को आप डायरेक्ट स्कैल्प पे अप्लाई कर सकते हैं। डीप कंडीशनर्स को आप बालों में 10 से 30 मिनट के लिए स्कैल्प पे लगा के रख सकते हो या छोड़ सकते हो। तो इसके बाद बालों को अच्छी तरह से पानी से धो लिया जाता है। रिंस आउट कंडीशनर्स, इस प्रकार के कंडीशनर्स मार्केट में शैम्पू के साथ कॉम्बो में आते हैं। इसे आपको शैम्पू करने के बाद गीले बालों में दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दिया जाता है और इसके बाद बालों को अच्छी तरह से पानी से धो लिया जाता है या साफ़ कर लिया जाता है।
फ्रेंड्स, आज हमने conditioner के बारे में समझा। ये आफ्टर शैम्पू ट्रीटमेंट होता है। हमेशा याद रखें, conditioner की मात्रा लोड के मुताबिक ही लें या उतनी ही लें जितनी ज़रूरत है। फ्रेंड्स, डीप कंडीशनर्स को छोड़कर दूसरे किसी भी किस्म के कंडीशनर्स को स्कैल्प पे नहीं लगाया जाता। और हमेशा याद रखें, जिनकी स्कैल्प ऑलरेडी ऑयली है उन्हें डीप कंडीशनर्स लगाने की ज़रूरत नहीं होती। कंडीशनर्स हमेशा हेयर की मिड और एंड्स पर अप्लाई किया जाता है ताकि वो टैंगल फ्री और स्मूथ बने रहें। अगर आप चाहते हो मैं इसी प्रकार से आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूँ तो मेरा channel BH SALON like और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।